गाइस सॉकेट को किस तरह से बाहर निकालना है, इस ये देखिए जरा सा भी हवा नहीं बना रहा है, ठीक है। तो इसमें यही प्रॉब्लम हुआ, तो इस तरह का एक आपको पंप सॉकेट लेके आना जो कि साइकिल शॉप में आपको आसानी से मिल जाएगा। ये सॉकेट फिट करने से पहले एक चीज हम आप लोग को क्लियर करेंगे। हेलो गाइस, आपको स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल RAJU G में। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हमारे पास एक पुराना चाइना एयर पंप है जो कि खराब हो चुका है। तो इसका खराबी ये हुआ कि इसका जो पिस्टन है वो पूरा एकदम खराब हो चुका है। तो चाइना एयर पंप अगर आपके पास में है और उसका पिस्टन अगर किसी भी कारण से ख़राब हो जाता है तो किस तरह से आप विदाउट शॉप विदाउट मैकेनिक के पास ले जाए आप इजीली अपने घर में पिस्टन चेंज कर सकते हैं, जिसे पाली भी बोला जाता है, सॉकेट भी बोला जाता है। तो पिस्टन ख़राब होने का क्या रीज़न है वो वीडियो का आगे में हम आप लोग को बताएंगे। तो सबसे पहले ये पंप का हम आप लोग को दिखाते हैं ये ख़राब हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये देखिए, जैसा कि देख पा रहे हैं हम हवा बना रहे हैं, तो ये देखिए हवा जरा सा भी नहीं बना रहा है। ये देखिए आप लोग को लग रहा हो कि हवा बना रहा है, लेकिन जरा सा भी हवा नहीं बना रहा है। तो चलिए इसका जो कनेक्शन है ये कनेक्शन को खोलते हैं। ये जो सामान का नाम है कनेक्शन बोला जाता है। तो ये आपका अगर हाथ से नहीं खुलता तो तोता प्लायर मंकी प्लायर का थोड़ा सा you help ले ले, आराम से खुल जाएगा। ये देखिए हम जो है कनेक्शन खोल दिए। कनेक्शन खोलने के बाद यहाँ पर देखिए हम प्रेस कर रहे हैं, यहाँ पर देखिए हाथ से जो है यहाँ पर दाब रहे हैं जो कि हवा ना निकले। और ये देखिए, ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए जरा सा भी हवा नहीं बना रहा है, ठीक है। तो इसमें यही प्रॉब्लम हुआ। तो ये जो प्रॉब्लम होता है ये पिस्टन खराब हो जाने के बाद ही होता है। तो चलिए आप लोग का कीमत से ज़्यादा ना लेते वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग को अच्छे से दिखाते हैं और बताते हैं पुराना चाइना एयर पंप का अगर पिस्टन खराब हो जाता है तो किस तरह से चेंज होता है, किस तरह से क्या जाता है, सारा चीज़ आप लोग को अच्छे से बताएंगे और टोटल खर्चा कितना आएगा इसका वो भी बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक मिनट गाइस, उससे पहले हम आप लोग से रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप हमारे चैनल में न्यू आए, साइकिल रिलेटेड नॉलेज वीडियो हमेशा देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में बेल आइकन ऑल कर दे, लाइक करना शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो है। जिस तरह से ये वीडियो आपका काम आएगा उस तरह से अदर व्यक्ति का भी काम आएगा, तो शेयर जरूर करें और एक लाइक कर दे, इससे हम मोटिवेट होते हैं और आप लोग का प्यार मिलता है। तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, कर दिया ना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और एक चीज़ बताना चाहेंगे, इसके रिलेटेड बहुत सारे ऐसे हमारे डे सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स हैं, जो कि हमें कमेंट भी किए हैं कि राजू भाई चाइना एयर पंप का अगर पिस्टन या सॉकेट खराब हो जाता है तो किस तरह से चेंज कर सकते हैं विदाउट सो विदाउट मैकेनिक के पास ले जाए हम लोग अपने घर में। उन्हीं लोग का आधार पर हम ये वीडियो बना रहे हैं, आप लोग का बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा कंप्लीट देखे विदाउट स्किप किए, तभी आप अच्छे समझ पाएंगे और जान पाएंगे।
सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो कनेक्शन देख रहे हैं कनेक्शन को इस तरह से आपको खोल लेना है, ठीक है। ये देखिए हाथ से खुल जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप तोता प्लायर का मदद ले सकते हैं, आसानी से खुल जाएगा। इस तरह से पकड़ना है और इस तरह से खोलना आसानी से खुल जाएगा, ठीक है। कनेक्शन खोल लेने के बाद आपको क्या करना है, ये देखिए पंप में दो स्क्रू आपको दिख रहा होगा, ये देखिए एक आपका ये साइड में स्क्रू है, ठीक है, जैसा कि देख पा रहे हैं, और एक आपका ये साइड में स्क्रू है, ठीक है, दो साइड में दो स्क्रू रहता है। तो चलिए फटाफट स्क्रू को खोल लेते हैं, फिर आप लोग को आगे दिखाते हैं और बताते हैं।
सो गाइस ये देखिए दोनों स्क्रू खोल लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, इस तरह से खींचना है, ठीक है। इस तरह से आपको जो है जोर से खींचना है। जब जोर से खींचेंगे तो ये देखिए पंप का जो सॉकेट है वो आपका पूरा बाहर आ जाएगा, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए सॉकेट पूरा एकदम बाहर आ चुका है, ठीक है। ये रहा अंदर का सॉकेट। जैसा कि ये पंप सॉकेट आप देख पा रहे हैं, तो पंप सॉकेट देखिए कहीं से भी आपको ख़राब नहीं लग रहा होगा देखने में। जहाँ गाइस ये ख़राब कहीं से भी नहीं लगता देखने में, लेकिन ख़राब हो जाता है। तो ये जो ख़राब होने का रीज़न, ये सामने वाला जो मेन निप्पल आप देख पा रहे हैं, ठीक है, मेन नीडल, ठीक है, बीच में ये देखिए पॉइंट के जैसा है, तो यही चीज़ ख़राब होता है, इसका सही से वर्क नहीं करता है, इसकी वजह से ये पूरा सॉकेट ही ख़राब हो जाता है, इसकी वजह से पूरा सॉकेट चेंज करना पड़ता है, ठीक है। इसे पंप पाली भी बोला जाता है, सॉकेट भी बोला जाता है और इसे प्रिस्टन भी बोला जाता है। हालांकि इसका पाली ये वाला है, ये दो रिंग है जैसा कि देख पा रही है, देखिए रबड़ वाला, इसे पाली बोला जाता है। तो ये पंप सॉकेट, पंप प्रिस्टन इसे बोला जाता है। इस तरह का एक आपको पंप सॉकेट लेके आना जो कि साइकिल शॉप में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसका प्राइस का अगर बात करेंगे तो इसका प्राइस आपको आ जाएगा ट्वेंटी फाइव रुपीज़, यानी पच्चीस रुपये में आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर पच्चीस रुपये नहीं मिलता तो तीस रुपये लगेगा, तीस रुपये में आसानी से आपको मिल जाएगा साइकिल शॉप में। लाना है और फिट करना है। ये सॉकेट लाने से पहले एक चीज़ का ध्यान देना, जैसा कि इसमें देख पा रहे एक रबड़ लगा हुआ है, ठीक है। तो ये रबड़ लगा हुआ होना चाहिए, ठीक है। ये किसी भी कलर में आ जाएगा वो मैटर नहीं करता, सिर्फ रबड़ इस तरह से लगा हुआ होना चाहिए पंप सॉकेट में। अब चलिए पंप में किस तरह से फिट करना आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। गाइस जैसा कि देखिए पंप में दो स्क्रू लगा हुआ था, पेंच स्क्रू इस तरह का, ठीक है। तो ऐसा आपको सॉकेट के पास में भी लगा हुआ है। ये दोनों स्क्रू को भी आपको आसानी से खोल लेना है। तो चलिए फटाफट खोल लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। एक खुल गया हमारा और दूसरा भी ये देखिए एकदम आसानी से खुल जाएगा, ज़्यादा परेशानी नहीं होगी ये सब चीज़ खोलने में, ठीक है, एकदम ईजिली हो जाएगा। ये देखिए दोनों ही स्क्रू आपका खुल गया है। ये जैसा कि दोनों पेच स्क्रू आप देख रहे हैं, इसे सावधानी से रखें, एकदम बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है जैसा कि देख पा रहे हैं, गुम हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम होगा। सो गाइस सॉकेट को किस तरह से बाहर निकालना है, इस तरह से पकड़ना है जैसे कि देख पा रहे हैं, और एक एक हाथ में इस तरह से, और इसको इस तरह से घुमाना है, ठीक है। ये देखिए घुमाते घुमाते खोलेंगे तो ये आपका आसानी से बाहर आ जाएगा, जैसा कि देख पा रहे हैं। ये देखिए सॉकेट बाहर आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसा कि देख पा रहे हैं अंदर में एक रबड़ फंसा हुआ है, तो न्यू पंप सॉकेट में जैसा कि हम आप लोग को दिखाए थे, तो ये देखिए रबड़ को भी निकाल के हटा देना है। अब ये न्यू वाला पंप सॉकेट को फिट करना है। तो फिट करने का प्रोसेस क्या है, एकदम ध्यान से वीडियो को देखें। सो गाइस ये सॉकेट फिट करने से पहले एक चीज़ हम आप लोग को क्लियर करेंगे, अगर आप सही से फिट नहीं करते हैं तो ये पंप सॉकेट पूरा ख़राब हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। फिर आपको न्यू पंप सॉकेट लाना होगा, फिर आपको फिट करना होगा। तो इसे बहुत ही बारीकी से और हिसाब से फिट किया जाता है, नहीं तो हवा लीकेज करता है और ये पूरा आपका ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान देते हुए चलिए फिट किस तरह से करना आप लोग को दिखा रहे हैं और बता रहे हैं। सबसे पहले क्या करना है, ये जो रबर आप देख रहे हैं तो ये रबर आप कैसे भी लगा सकते हैं, एकदम सही जगह में फिट होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से आपको जो है लगाना है और वो भी एकदम अंदर में लगाना है। ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। इस तरह से आपको फिट कर लेना है अच्छा से रबड़ को। आपको क्या करना है, ये देखिए सॉकेट लेने के बाद इस तरह से आपको जो थोड़ा बेंड करके अंदर की ओर प्रेस करना है, ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं, और इस तरह से आपको जो पुश करना है, ये देखिए नाखून है तो बहुत ही अच्छी बात रहेगा, ठीक है। नाखून से ही आपको पुश करना है अंदर की ओर और, और सॉकेट को भी आपको दबाते हुए जाना है। ये देखिए इस तरह से आपको जो पुश करते करते अंदर की ओर करना है। ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं, एकदम वीडियो को ध्यान से देखें तो बहुत ही अच्छी बात है। ये देखिए, ये देखिए, ठीक है।
ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं, ये देखिए इस तरह से आपको जो है नाखून से पुश करते हुए अंदर की ओर प्रेस करना है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए हल्का बचा हुआ है, तो इस तरह से आपको पुश करते हुए और इस तरह से हल्का हल्का आपको प्रेस करना है। ये देखिए, ठीक है, रबड़ भी हमारा अंदर चला गया और पूरा एकदम टाइट जाना चाहिए, ज़रा सा भी लूज़ नहीं होना चाहिए। ये देखिए, ये देखिए हाथ से जितना हुआ हम कर दिए, ठीक है, जैसा कि देख पा रहे हैं हाथ से जितना हुआ उतना हम प्रेस कर दिए हैं अंदर तक, ठीक है, जैसा कि देख पा रहे हैं। अब क्या करना है, इस तरह से आपको रखना है, ठीक है। इस तरह से रखने के बाद आपको क्या करना है, हैमर लेना है और हल्का हल्का आपको इस जगह में प्रेस करना है, हल्का हल्का, ज़्यादा नहीं। ये देखिए हल्का हल्का प्रेस करना है, एकदम हल्का हल्का, ठीक है। आपको एकदम हम अच्छे से बता रहे हैं, ठीक है। इस तरह से हल्का हल्का आपको प्रेस करना है, ठीक है। ये देखिए हल्का हल्का प्रेस किए तो ये देखिए थोड़ा सा गया है और थोड़ा बाकी है, तो इस तरह से आपको करके अंदर की ओर प्रेस कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए, सो गाइस ये देखिए अंदर की ओर चला गया, थोड़ा सा और बचा हुआ है माइनर, तो इसे आपको हिसाब से जो है, ठीक है, ठोकना है, आस्ते आस्ते ठोकना है। तो फिर एक बार जो ठोकते हैं, सो गाइस अभी साउंड आप लोग सुन पा रहे होंगे, ये देखिए, ठीक है, ये हमारा पूरा एकदम अंदर चल गया परफेक्टली एकदम, जैसा कि देख पा रहे हैं। ये देखिए एकदम परफेक्टली अंदर की ओर चला गया है। अंदर की ओर पूरा प्रेस कर लेने के बाद फिर आपको क्या करना है, इसमें नट लगाना है। लेकिन नट किस तरह से लगाना है, इस तरह का एक जुगाड़ा नीचे आपको रख लेना है, ठीक है। और इस तरह से आपको जो है सॉकेट को रखना है, ठीक है, जुगाड़ के में, ठीक है। जैसा कि देख पा रही है एक लोहा है, तो इसी तरह से आपको जो जुगाड़ के कुछ भी लेना है, लकड़ी वगैरह कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और इस तरह से आपको एक कील ले लेना है, ठीक है, जिसे हम लोग कांटी भी बोलते हैं। तो इस तरह से कांटी लेने के बाद इस तरह से जो है आपको हल्का हल्का यहाँ पर जो है इस तरह से हैमर करना है, ठीक है, यानी होल करना है थोड़ा सा। ये देखिए ये हमारा एक साइड में होल हो चुका है, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जो स्क्रू इससे आप खोले थे वो स्क्रू को इस तरह से आपको टाइट करना है। ये देखिए, ये देखिए नहीं हुआ है, चलिए टाइट कर लेते हैं, थोड़ा सा और करना होगा। एकदम आपको जो है हल्का हल्का मारना है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है, ठीक है, ताकि होल हो जाए बस अच्छे से। ये देखिए होल हो चुका है। उसके बाद जो है ये, तो ये देखिए इस तरह से आपको जो एकदम आस्ते आस्ते टाइट करना है। ये देखिए ये हमारा एक साइड का हो गया है और फिर हम उल्टेंगे और फिर दूसरा साइड में सेम प्रोसेस करेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट दूसरा साइड में भी कर लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। सो गाइस ये देखिए दोनों साइड में एकदम अच्छे से जो है हम स्क्रू को टाइट कर दिए हैं। ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए
इस तरह से आपको दोनों साइड में स्क्रू को टाइट कर लेना है, जिस तरह से दिखाएं और बताएं। अब क्या करना है, इस तरह का कीप लेना है जो कि बाइक का इंजन का ऑयल रहेगा, न्यू हो या फिर पुराना हो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से आपको जो थोड़ा सा जो है ऑयल डाल देना है यहाँ पर मुंह के पास में, ठीक है, जैसा कि देखें उसके चारों पट्टे हल्का हल्का ऑयल इस तरह से कर देना है, ठीक है, पूरा एकदम पाली में कर देना है, ये देखिए, और इस साइड में भी कर देना है, एकदम अच्छे से कर देना है, ठीक है, ताकि एकदम स्मूथली जो है वर्क करे पंप में सही से। ये देखिए ये हमारा जो है अच्छे से ऑयलिंग भी हो चुका है, ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है। अब क्या करना है, पंप में फिट करना है। पंप में किस तरह से फिट करना है ध्यान से देखें, अगर मिस्टेक होगा तो फिर ये जो पंप पाली है आपका कट जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से आपको जो है बेंड करते हुए हल्का हल्का प्रेस करना है अंदर की ओर, ये देखिए, ठीक है। और पाली को भी इस तरह से नाखून सबको जो है प्रेस करना है अंदर की ओर, और अंदर की ओर प्रेस करते हुए आपको चले जाना है, ठीक है। ये देखिए चारों पट्टी आपको एकदम हिसाब से करना है, जैसा कि देख पा रहे हैं, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं एकदम ईजिली हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। इस तरह से आपको जो पहला वाला कर लेना है, ठीक है, पहला वाला हमारा अंदर चला गया है, अब रहा दूसरा वाला, ठीक है। तो ये देखिए अब दूसरा वाला कर रहे हैं, सेम प्रोसेस रहेगा गाइस, जिस तरह से बता रहे हैं दिखा रहे हैं, एकदम इस तरह से कर लेना, एकदम ईजिली हो जाएगा।
आराम से आपका पंप का सॉकेट आप घर से ही आराम से जो है पंप का सॉकेट आप चेंज कर सकते हैं।
सो गाइस ये देखिए हमारा कंप्लीट हो गया है, एकदम आसानी से फिट हो गया। और ये देखिए सही से एकदम आप हवा भी बनाने लगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, जिस तरह से आप खोलेंगे, ठीक है, उस तरह से आपको फिट करना। ये जैसा कि फाइबर वाला आप केपिंग देख पा रहे हैं, तो केपिंग को जो दोनों साइड का होल का सेंटर में इस तरह से मिला लेना है। ये देखिए आधा पर है इधर में, और इधर में भी देखिए आधा पर है, ठीक है। तो इस तरह सेंटर मिला करके इस तरह से अंदर की ओर प्रेस कर देना है। जिस तरह से स्क्रू को खोले थे उस तरह से आपको टाइट कर देना है। चलिए फटाफट टाइट करते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। ये देखिए पंप जो है बन के हमारा रेडी हो चुका है। अब चलिए हम दिखाते हैं इसमें हवा बना रहा है या नहीं बना रहा है। ये देखिए, ये जैसा कि देख पा रहे हैं हम होल को प्रेस किए, ठीक है, बंद कर दिए। आप देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, जैसा कि देख पा रहे हैं एकदम फुल हवा बना रहा है। आप जो है मोटरसाइकिल हो या फिर साइकिल हो, आप दोनों में ही आसानी से हवा भर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देखिए एक बार और आप लोग को अच्छे से दिखा देते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, जैसा कि देख पा रहे हैं। और ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए कितना ज़्यादा हवा बना रहा है, यानी पंप एकदम परफेक्टली कंप्लीट हो चुका है। अब जो हवा भरने का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। आप बाइक में हो या फिर साइकिल में हो, आप आसानी से हवा भर सकते हैं। अब चलिए क्या करते हैं, इसका जो कनेक्शन है, ये कनेक्शन को इस तरह से आपको जो हाथ से टाइट कर देना, एकदम ईजिली टाइट हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखिए हाथ से टाइट कर दिए, ठीक है। हाथ से टाइट करने के बाद आपको क्या करना है, तोता प्लायर लेकर के और हल्का सा आपको टाइट कर देना, हल्का, ताकि एयर जो है, हवा जो है लीकेज ना करे, ठीक है। इस तरह से हो गया। और उसके बाद जो पैर में लगाना है और आपको हवा भरना है इस तरह से, ये देखिए, ठीक है। सो गाइस मैं आशा करता हूँ आप लोग को अच्छे से दिखा दिया हूँ, बता दिया हूँ कि चाइना एयर पंप का अगर सॉकेट ख़राब हो जाता है, पिस्टन ख़राब हो जाता है, किस तरह से चेंज किया जाता है। तो जिस तरह से दिखाएं बताएं उस तरह से कर लेना, एकदम ईजिली हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। हम आप लोग को एकदम अच्छे से बता दिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।